दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बिहार की टॉप बड़ी निउस को देखेंगे दोस्तो बिडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो के एक प्यारा लाइक जरूर कर दे पसाओती हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताई क्या बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चले सुरवात करते हैं आज की पहली और बाड़ी ख़बर से। करने का अलड़ जरी किया गया है। उसमें केमूर बाकसर रहतास भुजपूर औरंगाबाद अर्वल जमुई बाका मुंगेर भागलपूर खगड़िया सहरसा मदिपूर सुपूल अररिया पूर्णिया कटिहार और किसन गंज सामिल है। मौसम विबाक के पूरानमान के नुसार, राज के सितामड़, सिवर, मदुबनी, सुपूल, अर्या, किसन गई, दरबंगा, जमाई और बाका में भारी बारी सोने का पूरानमान है। माई बाड़ी कार में देखे बिहार में बरसे आसमाने अफ़त, बजरपाल से पंदरा की मौत, अनितिस ने जताया सौक। साती मिर्तक के परिजनों को अविलम 4-4 लाक रुपी अनुगरा अनुदाना देने का निदेश दिया गया है। मुझी मंत्रे ने लोगों से अपिल किया कि विए खराम मौसम में पूरी सतर्ता बर थे। वाजरपाल से बचाओं के लिए आपदा परबंदन बिभाग द्वारा समय समय पर जारी किये गए सुझाओं का अनुपालन करे और खराम मौसम में घरों में रहे और स्रचित रहे। पाड़ी कर्याले में पाड़ी के सुप्रेमों लालो यादव खुद पहुचे और उनके नेतुत में इस्तापना दिवस समारों का अविजन किया गया। इसी मोके पर पाड़ी की वा करिकरताओं ने लालो यादव को सलामी दी। अपने समदर में लालो यादव ने 2024 के लोकसवा चुनाओ, 2025 के विदानसवा चुनाओ के मदे निजर पाड़ी कर्करताओं को चुनाओी मंत्र दिया। वाज़े के इसी दुरान आरज़ी के राष्टी अदज लालो प्रसाद यादव ने कहा कि केस मुकदम F.I.R के कोई परवा नहीं करते हैं, उससे बिलकुल ही नहीं डरते हैं। नारेंदर मोदी के बारे में कहा कि जो कोई मोदी का विरोध करता है, उससे परतारित करने के लिए केंदर सरकार केस करदती है। 23 जुन को पटना में विपक्ची एक तक की बड़ी बैठक हुई, इसके नेतो तो मुखमंतरी नितिस कुमान ने किया है। अब एक बड़े ओपोजिशन पावर का मजबूत सेब दिया जा रहा है। हमारे अगले मीटिंग मेंगलूर में हो गिये और उसमें हम सब लोग जाएंगे और सभी बिबक्ची पाडिया एक जुट होकर दोजर 24 का चुनाव लड़ेंगे। बड़े करमेदी के बिहार के एक दरजन नदियों में उफान मड़ाने लगा है बाड़ का खत्रा। जादे के नेपाल के लावा उत्तर परदेस में भारी बारिस के बाद राज की नदियों में उफान है। गंगा समेथ तमाम बड़े नदियों का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है इससे उत्तर और पूर्वी बिहार और कोसी समाचल के जिलों में बाड़ का खत्रा मंडाने लगा है। गंगा पिछले 24 गंटे में एक मीटर से अधिक बढ़ी है वाजबकि कोसी हर गंटे 1.5 सेंटिमीटर वा बागमाती हर गंटे में 3 सेंटिमीटर से अधिक बढ़ रही है। इसके करा नदि के पानी का फिलाव आसपास के इलाकों में शुरू हो गया है। वाजबकि के पूनपून का जलेष्टर 24 गंटे में 1.3 मीटर तक बढ़ गया है। इसके बाद मैदाने इलाकों में शुरू के असंका उत्पन हो गई है। गंगा के अलवा कोसी, बागमती, गंटक, बुड़ी गंटक, खिरोई, अधवांस, महानन्दा, घागरा, पुनपुन, कमलबलान, बुतई बलान, नदियों का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है। और एम फार्मा अवियरति तदा बिना रजिस्ट्रेशन वाले अवियरति के लिए उच न्यालाई के आदिस के बाद लिया जा रहा है। बिहारा राज फार्मेसिक काउंसलिंग के सदे से आर जेस राज स्रिवास्तवा ने कहा कि पटना उच नियाले ने बिहारा तक्निकी से वा आयोग को 17 मौई को आदेस दिया था कि वैसे अभियरती जो बिना डिपलोमा किये बी फार्मा और एम फार्मा किये हैं उनका भी आव असिष्ट पद पर फार्मेसिक ग्रेजुएट को लेने से मरीजों को ड्रग रियक्शन एवाम महंडारन की गनवत्ता में सुधार होगा बाड़ी खर में देखे बिहार में पहली बार मौसम केंदरों से मिटी में नमी की जानकारी मिलेगी जा देखे प्रदेस में पहली बार मौसम केंदरों से मिटी की नमी की जानकारी मिलेगी इसके लिए तमाम मौसम केंदरों में मिटी नमी सेंसर लगाए जाएंगे राज सरकार इस योजना पर सहमाती दे दी है पाले चरण में सुभी के 10 प्रकणों का चैन किया गया है यहां परियोग सपल होने के बाद चरणबत तरिकी से इस सुभी के 35-34 प्रकणों में लगू किया जाएगा सरकार की योजना है कि एक वर्स के अंदर इसे पुरे प्रदेश में हर हाल में क्रियानविंत कर दिया जाए इस कदम से किसानों को इसका सिधा लाब होगा राज सरकार का मानना है कि इस योजना से किसानों को लाब होगा जेन प्रकाणों का चैन गया गया है उनमे औरांगाबाद, बाका, बाकसर, जहानाबाद, जमोई, किसन गंज, सिवर, सिवान, मदुबने के राजनेगर और क्यमूर के भवा सामिल है बाडिकार में देखे पपो यादव करेंगे एनेच चक का जाम और रेल चक का पाड़ी, बोले डौमिसाले निती बिहारी वाव का अपमान पपो यादव ने कहा कि सरकार के गलत निदियों के कारण इवाव का पलायन हो रहा है, जाप का एक एक करकरता डौमिसाले निती लागू करने है तो गाउं गाउं जाकर अंदोलन करेगा उनने कहा कि इवाव को रोजगार नहीं मिलने को लेकर 9 जुलाई को एने चक का जाम और 16 जुलाई को रेल चक का पाड़ी करकरता करेंगे बाड़ी करमेदे के स्राउनी मिले के दोरान डीजे बजाने पर लगा प्रतिबांद कावारिया पत को लेकर थानों को मिले ये सक्त निदेश स्राउनी मा के दोरान कावारिया पतो पर बिसेस निगराने के विवस्ता की गई है जिले के तमाम कावरिया पदो पर शुरक्षक की साथ साथ अने जरौरी बादो को लेकर जिला प्रसासर ने इस्थाने थानों को बिशेश निर्थिज दिये हैं बाड़ी खर में देखे शिक्षा विबाग में आर पार की लड़ाई मंत्री चंदर से करिक आपध सचीव डाक्टर के और यादाव को विबाग में एंट्री पर रोख जाद के भिहार सरकर में मंत्री और अपसर की बेच ताना तानी है इसमें बलिक बक्रम मंत्री के आप्त सचीव डाक्टर केयन यादव बने हैं इन्हें सिक्षा विभाग में एंट्री पर रोक लगा दी गई है इनकी सेवा भी खतम कर दी गई है कई गंबीर आरोप भी लगाए गये है उनसे डाक्टर के उपादी लगाने का सबुद भी मांगा गया है पीत पत्र के जबाब में पीत पत्र लिखा गया है सिक्षा प्रसासक सुबुत कुमार चोधरी ने लिखी है आपको बता दे कि सिक्षा विभाग में पीत पत्र का खेला में सिक्षा मंत्री के बाहरी पे कृष्णा नंदा नियादव को सिक्षा मंत्री के सेल में एंड्री पर पबंद लगा दी है सिवा वापस की गई है के या नियादव को पीत पत्र में लिखा गया है कि सिख्चा विबाग के अपर मुझे सचिव केके पाड़क के नेदेश पर यह पत्र लिखा गया है आपत सचु के बदले लिखे पीत पत्र में आगे लिखा गया कि आपकी सेवाई लोटाने के लिए सक्चम प्रादिकार को विभाग को पले ही लिखा जा चुका है विभाग द्वारा ये भी निदेज किया गिया है कि आप सिक्चा विभाग के कारियाले में भोतिक रूप से पर्वेश नहीं कर सकते हैं तर में देखे 10,000 कड़ोर का अनुपूरक बजट पेस करीगे नितिस सरकार बिहार विदानसवा का मानसुन सत्र 10 जुलाई से जिया देखे 10 जुलाई से सुरू हो रहे बिहार विदानसवा के मानसुन सत्र में नितिस कुमार के सरकार 10,000 कड़ोर रूपिय का अनुपूरक बजट पेस कर सकती है सरकारी अधिकारियों के मताबिक सत्र के पहले देने चालू विदिया वर्ष के पहला अनुपूरक बजट विद्ध मंत्र विजय कुमार चोधरी पेस कर सकते है विद्ध विबाग से जुड़े सुत्रों ने बताए कि अनुपूरक बजट 10,000 कड़ोर रूपिय के करीब हो सकता है जिसे सिक्छा विबाग समित अनि विबागों के लिए विद्ध प्रवधान किये जाएंगे विद्ध के सुत्रों ने बताए कि अनुपूरक बजट में सिक्छा विबाग के लिए ज़्यादा प्रवधान होगा ताकि इसका इसापना कर्च पुरा हो सके इसके अलावा सम्हावना है कि सरकार का गेर योजना खर्च बढ़ सकता है क्योंकि बड़े पेमाने पर हो रहे भरतियों की वज़ा से सेलरी का बोज बढ़ेगा पिहार में सिक्छक पुलिस के अलावा कई और विबागों में भरतिया चल रही है अधिकारों ने बताई कि एक बार जब बहाली प्रक्रिया पूरी हो जाएगा तो सेलरी मद में और कितना खर्च होगा इसके साब साब तस्वीर सामने आ जाएगी अधिकार में देखे बिहार के हजारों बच्चों के च्हातर विर्ति लंबीद केके पाढग ने सबे मामलों के समाधान का दिया अल्टिमेटम 31 जुलाइ तक हार हाल में लंबित मामलों के बुगतान का अल्टिमेटम दिया है हाल इमें हुई बैठग में उन्होंने मायदमिक सिक्चा निदेशक से कहा कि इसके समधान की सोचना विगापन के जरिय दी जाए सिक्चा विबाग की अपर मुख सची पाठग की अधिकता में हुई एक बिसेस बैठग में पिछड़ा वर्ग एवम आतेंदे पिछड़ा वर्ग केलान विबाग की तरब से चातर विर्थी के लंबित होने का मामला उठाय गया था इसी तरह प्रीमेटरे के चातर विर्थी योजना में लंबित मामलों के समधान के नेदिस दिये गए हैं इसके समधान के टाइम लाइन जुलाय तक रखी गई है अड़े करमेदे के पटना में एक हफते में करेब एक करोड का जुर्माना ट्रैफिक रोल तोडने वालों पर सकती अब ड्राइबर ओन फोन पर भी जुर्माना सहर की यातायात वेबसता को सुगम बनाने के लिए बीना सीट बेल्ट या हेलमेट इवालेंट रॉंग वी में एंटरी वाले नागरिकोगों के चलान काटी जा रहे थे अब आने वाले समय में 9 सीट बेल्ट ड्राइबर ओन फोन पर चलान कर जाएंगे रूपीय आठाई जून को लगबग 15 लाख रूपीय वं 29 जून गो लगबग 14,50,000 रूपीय का चलान कटा गया है इस तरह एक हटे में एक करोड रूपीय का चलान कटा गया है प्रेकर में देखे बिहार से सरदालो की सुविधा के लिए चले गी पांच जोड़ी स्पेसल ट्रेने रेलवे ने जारी की सेडियूल जादे कि स्रावनी मिला के अवसर पर सरदालों की सुविदा के लिए रेलवे ने पटना असंसोल पटना जसीडी रक्सोल भागलपुर वा गोरगपुर देवगर की बीच स्रावनी मेला इस्पेसल ट्रेनों का परिचालन सुरु कर दिया है इसके अलवा सुल्तान गंज स्टेशन पर पांच जोड़े ट्रेनों का दो मिनट का ठेरा भी दिया गया है अगस्त तक प्रति दिन गया से आट बज कर पचपन बजे खुल कर 11.45 में पटना पहुचेगो और पटना से 11.45 में खुल कर अगले दिन 5.45 बजे जसीडी पहुचेगी अगले दिन 3.45 में खुलेगी और दूसरे दिन दो बज कर 30 मिनट में भागलपूर पहुचेगी वहीं भागलपूर रक्सल प्रति दिन भागलपूर से साड़े चार बजे खुल कर अगले दिन 3.15 में रक्सल पहुचेगी अधिक दानापूर और साहिब गंज दोनों तरब से 9 जुलाई से 27 अगस्तक प्रतिक रहवार को गाड़ी से 0.236 और 0.233 दानापूर साहिब गंज दानापूर इंटरसिटी एक्सप्रेस के समय अवाम ठाराव के अनुसर चली